हाई देस इस मनिश नमा वेलकुन में यूट्यूब चानल आपको याद होगा और बैंग निफ्टी में आपको टार्गेट बता था चार्ट देखो तो hourly चार्ट पर कहीं नगें थोड़ासा भी consolidation हमें देखने को मिलने लगा है और थोड़ासा एक sideways range हमें देखने को मिला है निफ्टी में यह निफ्टी का hourly चार्ट है और यहाँ पर मैंने darwas box theory apply किया है जो कि एक setup होता है ट्रेड करने के लिए rectangle setup तो आप देख सकते हो clean and clear उसी range में trade कर रहा है अब 13600 उपर की तरफ एक fresh breakout का काम करेगा 13400 यह नीचे के तरफ breakdown का काम करेगा तो आप यह level note down कर लेना अभी फिलाल यह 200 point के range में है निफ्टी और मुझे लगता है एक दो दिन और consolidate कर सकता है और Wednesday Thursday तक हमें एक trended move देखने को मिसकता है 13600 के उपर निफ्टी वापस buy रहेगा 13800, 13900 तक के target के लिए और अगर 13400 तूटता है तो हमें एक sharp correction देखने को मिसकता है 13000 तक जो कि एक psychological round of number है psychological support है तो Monday Tuesday के लिए मुझे थोड़ा सा sideways ही लग रहा है view consolidation देखने को मिसकता है 200 point के range में और 13600 और 13400 ये important level होगा निफ्टी के लिए 13600 ऊपर के तरफ breakout का का काम करेगा और 13400 नीच के तरफ breakdown का का काम करेगा अब आपको nifty analysis जहां सक clear होगा अब हम लोग bank nifty का analysis देखते हैं और bank nifty के levels भी देखते हैं bank nifty पे अगर आप देखो almost similar setup है अभी भी negative sign हमीं देखने को नहीं मिल रहा daily chart पे लेकिन इसमें भी hourly chart में अगर आप देखो almost 30900 के आसपास इसने double top बनाया है उसके बाद हमें एक fall देखने को मिला और वापस एक recovery भी देखने को मिली है अब overall bank nifty भी एक range में फसा हुआ है 30300 400 नीचे में support है और 31000 एक strong resistance है तो मुझे लगता है एक दो दिन के लिए market थोड़ा सा consolidate रह सकता है bank nifty थोड़ा सा sideways रह सकता है range bound रह सकता है 31000 के उपर अगर जाता है तो एक fresh breakout होगा जिसमें हमें 32000 तक के levels भी देखने को मिल सकते हैं और नीचे के तरफ अगर 3300 30400 का level तूपता है तो हमें 29000 तक के levels भी देखने को मिल सकते हैं तो overall अभी फिलाल एक range में है मैं आपको जो level बता रहा हूँ आप level no down करना हो 31000 के उपर आपको bandwidth buy करना है आपके risk capital के इसाब से आपको stock loss maintain रखना है नीचे मगर 3400 अगर तूपता है तो आपको short के दरफ जादेना है अभी फिलाल मुझे थोड़ा सा sideways लग रहा है nifty और bandwidth दोनों अब हम लोग discuss करेंगे कौन से 5 stock है जिसने आपको जान देना है upcoming week के लिए सबसे पहला stock होगा ITC cell ITC मुझे cell क्यों लग रहा है आपको समझाता हूँ यहाँ पर इसने breakout दिया है पाफी अच्छा breakout दिया है यहाँ से एक fresh breakout देखने को मिला retest कर सकता यह level और वापस हमें कपूल देखने को में सकता है तो ITC में 206-207 रुपे की target के लिए हम इसको short कर सकते है stop loss क्या रखना है आपको telegram channel में update कर दूँँगा in fact मैं 500 stocks के levels आपको update कर दूँगा telegram channel मे stop loss and target के साथ में जो मैं आपको trade जा रहा हूँ यह positional trade है swing trade है और आप stop loss and target आपको follow करना है तो ITC आप short के तरफ जाद आन दे सकते हो 206 रुपे के target के लिए next talk होगा sell के तरफ looping, looping में मुझे bearish लग रहा है क्यों लग रहा मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पर इसने एक dark cloud cover pattern बनाया है और उसके बाद sharp fall हमें देखने को मिला same pattern आप देख सकते हो यह same dark cloud cover pattern इसने यहाँ पर भी बनाया है और इसका भी confirmation selling हो चुका है तो मुझे लगता है यहाँ पर भी एक sharp fall देखने को मिल सकता है 860, 870 के level हमें देखने को मिल सकते है loop in में तो loop in भी काफी अच्छा short रहेगा exactly कौन से level पे sell करना है stock class and target के साथ में मैं आपको telegram channel में update कर दूँगा और stock होगा divis lab sell, divis lab भी structure मुझे काफी weak लग रहा है क्यूंकि यह बहुत बड़ा negative red candle है और यह concept में मेरे technical analysis program में cover करता हूं यह extremely negative setup है और अभी जो candle form होआ यह भी extremely negative setup है और यह बड़े वाले red candle का high अभी भी तूटा नहीं है यहां पर अगर आप ध्यान से देखो तो इसने अच्छा खासा trend line भी तोड़ा है daily chart पे exactly कौशे level पे sell करना है मैं आपको टेल्ग्राम चैनल में बता देना है तो तीन stock आपको short के तरफ जाधे आन देना है IPC, Lupin and Dennis Lab next stock देखते हैं हम लोग गोद्रेज properties गोद्रेज properties अगर आप देखो clean and clear strong momentum में हैं काफी अच्छी buying हमें देखने को मिली है और 1300 का जो round of number है उसके उपर closing देखने को मिला है तो गोद्रेज properties मुझे लगता है यहां से और पचासाट पॉल की rally हमें देखने को मिल सकती है हो सकता है इसमें 1400 तक के levels भी देखने को मिले तो गोद्रेज properties का फेचा बाय रहेगा एक्जाक्ली कौन से लेवल पर आपको टेलेगराम चैनल में बता दूए लास्ट आप होगा अधानी enterprise में एक pattern बन रहा है इसमें आपको टेलेगराम चैनल का लिंक मैंने description box में दिया हुआ है इसमें आपको इंट्राजे ट्रेडर्स में मिलते हैं मैंनिफ्टी निफ्टी ऑप्शन के ट्रेड्स में मिलते हैं options selling trades में मिलते है options buying trades में मिलते है तो आप ये टेलेगराम चैनल जरूर जाइन कर लेना इसमें आपको और additional trades भी मिलेंगे ये पांचो स्टॉक जो मैंने बताया है इनके levels भी मैं update कर दूँगा stop loss and target के साथ कल morning में तो टेलेगराम चैनल जरूर जाइन कर लेना उसमें आपको ये पांचो स्टॉक के level भी कल morning में मिल जाएंगे अगर आपको और भी सीखना है तो आप मेरा टेक्निकल लांसिस प्लस एल्गो का प्रोग्राम आप जाइन कर सकते हो मैं combine setup सिखाता हूं टेक्निकल प्लस एल्ग स्टार्ट हो चुका है अगर किसी को जॉइन करना है credit card EMI facility basis पे तो आप credit card EMI facility यूज करके जॉइन कर सकते हो second 100% money back guarantee offer भी चालू है तो class का जो starting के session होगे अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो आप हमें update कर सकते हो पूरा का पूरा fees आपको refund भी मिल जाएगा तो 100% money back guarantee offer भी है और credit card EMI facility भी स्टार्ट हो चुका है तो अगर आपको जॉइन करना 24th December का English language batch जॉइन कर सकते हो पर अगर आपको Hindi language batch जॉइन करना है जॉइन कर सकते हो आपको आपको पना है